बताएंगे, डंके की चोट पे खड़े होकर बताएंगे, मस्जिद के पिकर पे खड़े होकर बताएंगे अब बताएंगे, मस्जिद के खड़े होकर बताएंगे, मेरा नामे मालीच और आप मुझे देखरे हैं मेरे यूटूब के चैनल पे आज का जो वीडियो में आप लों के लिए लेकर आई हूँ, ये बड़ा मज़ेदार वीडियो है, अभी थोड़े अर्से पहले ही मालीच की जो है कहानी चल रही थी, I know मैं उस पर वीडियो नहीं बनाए, मगर मैं डरामा देख रही थी कि मालीच में क्या डरामा चल रहा था किस तरीके से, इंडिया के बारे में चीजने बोली जा रही ही थी, and all that stuff was happening, और उसके बाद इंडिया नहीं कैसे, रियाक किया, पर उसके बाद उनका किया, वह सारा ड्रामा हो गया, वह पुरानी नियूस होगी है, अब आते हैं नहीं नहीं नियूस पे, so apparently अब बंगलाद किसके साथ क्या हुआ है, कि सरीके से, इंडिया ने उनकी ठोपके रगदी थी, तो आप, why would you do that, something like that, but anyhow, वीडियो पे जाने से, पहले, इस वीडियो को लाइक, शेयर, और इस चैनल को सब्स्क्राइब कर नहीं मत भूल लेगा, guys, आपकी सपोर्ट से ही, तो यहाड़ी धक दक्का दक्का चल रही है, उसके इलावा पेपैल की तुरू आप सपोर्ट कर सकता है, सूपर जाइट के तुरू भी आप सपोर्ट कर सकते हैं, तुरू आउट इस वीडियो, चलते हैं, इस वीडियो नहीं करा, क्यों बांगलादेश, इंडिया का एक और सबसे बड़ा रीजनल आलाई, अब इंडिया को बॉयकॉट कर रहा है, येस, मालिवस के बाद, अब बांगलादेश में, हास्टाग इंडिया आउट, हास्टाग बॉयकॉट इंडियन प्रोड़क्स, और हास्टाग बॉयकॉट इंडिया ट्रेंड पर है यहां तक कि हमारे प्रधान मंत्री का भी एक प्रॉमिनेंट बांगलादेशी human right activist ने हाली में मजाख उड़ाया था बट यहां पर दोगलापन यह है कि सबसे आठ से दस दिन पहले ही बांगलादेश की PM शेक हसीना ने इंडिया को बांगलादेश का ग्रेट फ्रेंड और नेक्स्ट डोर नेवर कहा था जिस देश के बांगलादेश के साथ रिलेशन बहुत अच्छे इन फाक्ट जब मालडेश ने इंडियन पी-म का मजाख उड़ाया तब बांगलादेश के फॉरें निस्टर अब्दुल मोमिन ने मालडेश को openly condemn भी किया तो फिर इन दस दिनों में ऐसा क्या हुआ कि बांगलादेश के सुर्फ एकदम से बदल गए और वो इंडिया को बॉयकॉट करने लगे वेल इस पूरे फसाड की जड मैं है एक बहुत ही गहरी साजिश जो हमने आपके लिए पूरी तरीके से डिकोड किया है ताकि आपको पूरा मामला समझे वीडियो को एंड तक देखना वरना आप आधी अदूरी कहानी ही समझ पाओगे और एक ग्लेम गेम में बस जाओगे So 8th January 2024 को एक फेमस बांगलादेशी ट्विटर हैंडल रिवोल्ट ये ट्वीट शेयर करता है इसमें वो क्लियरली लिखते हैं कि इंडिया बांगलादेश का दोस्त नहीं है इंडिया को बाहर निकाले इस पोस्त के बाद अगले कई दिनों तर ये चैनल आंटी इंडिया ट से जुड़ा हुआ है ये मैं आपको कुछी वक्त में बताओ अब इस रिवोल्ट चैनल के इंडिया आउट कैम्पेइन को शुरू करते ही कई प्रॉमिनेंट बांगलादेशी इस बीसिमिलर पोस्त करके इस कैम्पेइन में जुड़ने लगे और इस ट्रेंट में बांगला जैसे मैंने शुरू में भी कहा था कि कंफ्यूजिंग बात तो ये है कि कुछी आठ से दस दिन पहले उनके पी-म ने इंडिया को ग्रेट फ्रेंड बताया और उनके फॉरन मिनिस्टर ने भी इंडिया के सपोर्ट में माल्डिस को कंडेम किया इसके लिए समझते हैं कि इंडिया की मदद से इलेक्शन को रिग किया याने कि उन्होंने इंडिया की मदद लेकर इलेक्शन में घोटाले किये और इस वज़े से वो पी-म बली इसी का विद्रो करने के लिए फिर बांगलादेश की उपोजिशन पार्टी बांगलादेशी नाशनलिस पार्टी ने हाश्टाग इंडिया आउट कैम्पेइन चालू कर दी जिसके बाद एक उस रिपोर्ट के अनुसार पिनाकी भटचारिया जो मांगलादेश के human right activist और सबसे importantly BNP के सबसे बड़े supporter है उन्होंने Twitter पर इसी boycott India trend को और भी ज्यादा वाइरल कर दी अब friends कहानी यहाँ पर खतम नहीं होती बलकि यहाँ से तो शुरुवात है इस campaign के पीछे हाथ है कुछ बहुत ही powerful anti-India forces by the way क्या आपको बता यह campaign बांगलादेश से नहीं बलकि लंडन से operate की अटारा और इसे opposition party BNP के chairman तारीक रह्मान चला रहे Eurasian Times के investigation report के एसाब से जैसे ही 8th Jan 2024 को शेक हसीना बांगलादेश के election को जीती तारीक ने अपने party members को यह order दिया कि वो बिलकुल Maldives जैसे ही India out campaign को शुरू करे अब तारीक के इस order को देते ही तुरंत BNP Cyber Wing active हो गए और उन्होंने anti-India tweets publish करना शुरू कर दी अब यादे मैंन News Sputnik के साब से revolt नाम का यह Twitter handle कोई और नहीं बलकि NDP का mouth piece है और इसी news report के मताबिक तारीक के orders पर ही इसी page ने India out boycott India trend की शुरूआत की अब क्या आप जानते हो तारीक इंडिया को इतना hate क्यों करते हैं वेल इसका जवाब उनके family lineage में छुपा हुआ है तारीक Major General Ziaur Rahman का बेटा है जो पाकिस्तानी आर्मी में top position पर थे और बांगलादेश के पहले military dictator भी इन फाक्ट उनने 1965 में इंडिया के खिलाफ war भी लड़ा था जिसके लिए उनको पाकिस्तान government ने medal देकर honor भी किया था और इसी लिए उनके दिल में इंडिया के लिए hate शुरू से ही है So 1978 में जियाओर नहीं बांगलादेशी nationalist party BNP वनाई था and you know what इस party की history रही है इस party ने हमेशा power में आने के लिए opposition party वालों का murder किया है दरसल 1975 में खुद बांगलादेशी news report के हिसाब से जियाओर रहमान ने father of बांगलादेश शेक मुझीबूर रहमान का murder किया था और उनका murder करने के बाद जियाओर बांगलादेश के military dictator बने नाव क्योंकि जियाओर इंडिया से काफी ज्यादा hate करते थे और शेक मुझीबूर इंडिया को अपना सबसे बड़ा ally मानते थे इसलिए जियाओर ने power में आते ही anti-India narrative पहलाना शुरू किया और लोगों में Islamic radical mindset डालना शुरू किया इस radicalization के लिए सबसे पहले उन्होंने constitution को amend किया और जहां पहले बांगलादेशी citizens को Bengali बोलते थे उसे amend याने change करके उन्होंने बांगलादेशी term introduce किया और उन्ही के tenure में जो बांगलादेश एक secular देश हुआ करता था तो Islamic Republic बन गया और इसके बाद as you can imagine इनके term में बांगल 2006 और 2001 बट इन तीनों elections में एक common pattern है इलेक्शन से एक साल पहले BNP हमेशा से मांगलादेश में एक anti-hindoo protest करवाती है और ऐसा ही करके उन्होंने तीन बार elections जीते भी हैं जिन में से 2001 का anti-hindoo massacre काफी दिल दहला देने वादा था संडे गाजियन के रिपोर्ट के मुताविक 2001 में BNP के लीडर्स या उर्रहमान की वाइफ खालीदा बेगम और उनके BNP पार्टी वरकर्स ने 1500 दिन का continuous हिंदू massacre करवाया था और जब इस massacre के inquiry commission ने रिपोर्ट पब्लिश की उसमें पता चला कि उन 1500 दिनों में in total 18,000 anti-hindoo incidents जिसमें unfortunately 1000 हिंदू ओर्टों का रेप और 200 ओर्टों का ग्यांग रेप और करीब 50,000 हिंदू पांगलादेश चोड़कर इंडिया भाग गए था इसे ही anti-India और anti-hindoo sentiments का use करके BNP पांगलादेशी Muslims को brainwash करके उनके votes अपने side कर पे आ रही है अब यहाँ पर आपने एक strange बात notice की यह तारीक रह्मान BNP पार्टी का chairman है फिर भी वो लंडन में रहता है और वहीं से पार्टी को संभालता भी क्या आपने दिमांग में सभालता है वेल इसके पीछे ना कुछ काफी concerning reasons है जैसे मैंने बताया BNP party last election 2001 में जीती और उसके बाद से शेख हसीना जी वहाँ पर elections जीतते आ रही है ऐसा इसलिए क्योंकि शेख हसीना जी ने जब से बांगलादेश की politics में entry लिये तब से वो बांगलादेश को पाकिस्तान की तरह radicalization के बज़ाए development के रास्ते पर लेके जा रही है और इससे बांगलादेशी economy में clear improvements भी दिख रहे हैं और शेख हसीना जी के इसी approach के वज़े से BNP की popularity कम होने लगी इस गिरती popularity को देखते हुए 2004 में तारीक ने हसीना जी पर एक assassination attack प्लान किया हुआ कुछ ही हो 21st August 2004 में शेख हसीना जी बांगलादेश के एक city में anti-terrorism को लेकर speech दे रही तभी तारीक और उसके 19 साथियों ने हसीना पर कई hand grenades बिखे इस attack में हसीना जी injure हो गई और उन्हें partial hearing loss हो गई पर वो इस attack से जैसे तैसे करके बच गई लेकिन unfortunately इसमें उनके party के 24 लोग मारे गए और लगभग 500 लोग बुरी तरह से घायल हो गए इस terrorist attack के लिए धाका कोट ने ये वर्डिक दिया कि तारीक ने हरकत पूल जिहाद अल-इसलामी इस terrorist organization के साथ मिलकर ये पूरा terrorist attack प्लान किया और तारीक ही इस attack का mastermind था और इस crime के लिए कोट ने तारीक को life imprisonment की भी सब्सक्राइब ये सजार डिकलेर हो दई तारीक लंडन इसी terrorist attack के बाद US court ने बांगलादेश nationalist party को terrorist organization डिकलेर कर दी लेकिन तब से लेकर आज तक तारीक लंडन से party को संभाल रहा है और अब recently हो रहे anti-India protests और मांगलादेश जेन्डर elections में इंडिया के involved होने के allegations भी इसी strategy का हिस्सा है but you know what it doesn't stop over there bangladeshi news media के reports के अनुसार तारीक तो सिर्फ पेस है इस पूरे anti-India narrative फैलाने की साज़िश और भी गहराई तक जाते है इस anti-India campaign के पीछे at the very root Pakistan का भी involvement है जो बांगलादेश को वापस से East Pakistan बनाना चाता है इस रिपोर्ट के मताबिक जब भी तारीक को कोई भी political या party related decisions लेना होता है तो वो ISI को call करके उनसे सला मशौरा करके ही decision लेता है इसका proof देते हुए डेली सन ने बताया कि 2019 बांगलादेश election में BNP party ने सीधे सीधे ISI preferred 300 candidates को ही election के tickets दिये थे Can you believe this? Directly ISI उनके candidates चुनती है So basically इस पूरे शडियंत्र में पाकिस्तान का ये फाइदा है कि BNP को support करके पाकिस्तान अपनी puppet government बांगलादेश में install करना चाता है जिससे पाकिस्तान को दो बड़े फाइदे होंगी पहला उसकी 1971 में खोई हुई territory वर्चुली उसी के control में दोबारा आ जाएगा और दूसरा वो इंडिया के North East में भी continuous insurgencies easily फैला सकेगा इन फाक्ट जब 2001 में BNP power में थी तो एक prominent बंगलादेशी न्यूस के रिपोर्ट के एसाब से तारीक Assam-based United Liberation Front of Assam उल्फा insurgent group को ISI के orders पर financial और arms प्रोवाइड करके support करता था मतलब in short तारीक इंडिया भर में terrorism फेला रहा था सो यह थी बंगलादेश opposition party द्वारा चलाई गई इंडिया आउट campaign की पूरी story क्या आपको इसके बारे में पता था comment में जरूर बताना basically इस video से मुझे लिए अनिकेट करना था इससे हम साफ समझ सकते हैं कि हमारे neighborhood countries में friendly सरकार होना हमारे देश की national security के लिए कितना important थी and my personal opinion is हमारे national security के लिए हमें उन देशों की election procedure में अगर involved भी होना पड़े तब भी इसमें कोई गलत बात नहीं है in fact ये बात हमारे कॉटिल लिया also दोनाश चानक्या जी ने अर्थ शास्त्र बुक में भी कहीं है हजारों साल पहले so इसमार आपका क्या opinion है निचे comments में जरूर बता है all right seriously मुझको नहीं पता था I didn't know क्या होने वाला था क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है but wow ये तो बड़ी गहराई में गविया बड़ी गहराई में मगर I'm not surprised कहीं भी terrorism हो कहीं भी कुछ होता है वहाँ पे end में जहा करना सुरह हम के अंदर घुजे के जब निकल के देखते होना at the end कहीं नहीं पाकिसानी ज़रूरी निगलता है उसमें I don't know ये क्या है क्या कीड़ा है but it always is there अगर मैं अलत बोल रही हो तो मुझे comment section में बता ना आप at the end of the tunnel आपको कोई ना कोई पाकिसान ही निगलता है महां से um so Jessica नहीं कहा कि obviously Pakistan के फाइदे है इसमें if they do take over uh they do want it back Pakistan to Kashmir भी चाहता है पाकिसान तो भी चाहता है वो तो घजवाय हिंद भी करेंगे और सब कुछ लेंगे और सब कुछ लेंगे पाकिसान इंडिया तो छोड़े ये तो चाहते है पूरा पूरी दुनिया इंकी होगी right that's what they believe in in their religion if you can say that right so internet को जमाना है इसके बारे में आपको कुछ बोलना चाहूंगी right so अब मैंने पहले भी एक बात गी थी के we are dumbing down हमारी जो societies हैं उनको हम बेखुव बनाना चाहरे हैं कंट्रोल करना चाहरे हैं और आप किस तरीके से लोग कंट्रोल कर रहे हो आप कर रहे हो through the internet लोग इंटरनेट पे फोनों पे टैबलेट्स पे addicted हैं वो चीजें देख रहे होते हैं अग जो चीज वो देखेंगे वोई चीज उनको ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा लिखाए जाती है जो चीजे मैं वाच कर रही होती हूं मुझे सिर्फ एक्स मुस्लमानों के वीडि सिर्योसी मेरी मेटी यह दी मुझे साइन आउट कर दो तुम्हारे सारे जो बेकार वीडियोस है ना वो हर वक मुझे को दिखाए जाते तो एनियाओ जो चीज वो है और आपका नेरेटिव जितना स्ट्रॉंग होगा तो और कितने चीज तरीज आप बेच लेते हैं कितने लोगों की डिरेक्शन उस तरफ जाएगी अब यही चीज गई थी यूएस के जो एलेक्शन हो रहे थे के वही रिंट किये थे और उसमें फेस्बूक इंवल्फ था और इसी हो सकता है इट इस नाट पॉसिबल कि नहीं हो सकता है आप टेक कंपनी के लोगों को पैसे देकर केंपेंज चलाते हो आप ऐसे ही केंपेंज चला सकते हो यून फेस्बूक पे अगर मैं बैटू तो मैं भी अड़िटाइज करके अपने आपको फीमल प्रॉफिट की रिलेजिन जो है प्रमोट कर सकती हो नोबडी स्टूपिं मी फॉम दूब दूब बात है कि मैं फेस्ब के से इंडिया सपोर्ट कर रहा था मगर मैंने यह एक चीज़ देखी है जैसे कि जब जस्टिन टूडों यहां पर एलेक्शन लड़ रहा होता है या जब फ्रांस में मिक्रॉन एलेक्शन लड़ता है तो हमारा ओबामा जो है वहां से बैट कर उनको प्रमोट करते हैं वो क अगर इंडिया में किसी की प्रफरेंस है अगर मोदी जी गहते हैं यह जो भी रूलिंग पर्टी की हैं ईनको मैं सपोर्ट करता हूं तो इसमें बशी बात किया वीग बड़ी बड़ी ड़स आई यह उसमें मुझे तो इसमें बड़ा वो नहीं लग रहा है मगर रिलिजिन को लेकर यूज किया जाता है गंदी पे बैठने के लिए this is something we have seen जो जोई चीजे बात ने बता रहे थे it was just like Pakistan just like Pakistan जिस तरह से जावलक आया जावलक ने आ कर जावलक से पहले भुट्टो ने भी थोड़ी बहुत कर दी थी पाकिसान की गंदी की सार्ट करती थी शुरू हो गया था वो मुल्लाओं को प्लीज करना but then जावलक केम और उसे सत्यनास ही कर दिया right secularism की अभाण में और पाकिसान का हाल आप देखें क्या हो रहे है वो तो वही बात है क्योंके दो परसे तिस बिन रूलिंग बंगलादेश और भंगलादेश रहा की की है उंके अंदर right it's just something के it's not it's not it's not a uh जब हम लोग कहते थे थे तुम्हें टकेक ही नहीं हो तो बंगलादेश का जो टका था ना वो आकका बहतर हो गया आपके पाकिसान के रोपे से तो आप you know you just see किस तरी से चीज़ें जा रही हैं but anyways यह जो trends वगरा start होते हैं it is very easy to do that अगर आप लोगों को जानते हो और इसी तरीके से fake news भी फ्हलाई जाती है you know and there you find out oh it is fake news and stuff like I said के internet पे देखकर बात करनी हैं देखके करा करें share क्या चीज़ है क्या नहीं हो रहा है क्या नहीं हो रहा है what is happening और कभी कभार ऐसी होती है मैंने tweets एक ही जो पता रही कौन से random accounts से छोटी सी start होती है and they become huge बड़े-बड़े politicians बड़े-बड़े लोग उसको रिट्वीट कर रहे होता है बाद में बड़े चलता है कोई थाई नहीं कुछ थाई यह नहीं होता है खोदा पाड निकला चुहा but इसके पीछे इन्होंने जो बताया है and if it is legit I'm just going by his video then that's really sad और हाँ जो comparison इन्होंने कहा ये चीज़ जो है western countries में especially London जो है ना वो तो मैं कहती हूँ हब है क्रिमिनल्स का क्योंकि जिस मुलक में जितने क्रिमिनल्स होते हैं वो सारे जाकर कहां छुपते हैं वो जाकर छुपते हैं लंडन में अलताफ हुसेन, नवास शरीफ ये सारे politicians, इमरान खान जो है वो इंग्लेंड में लंडन में है क्योंकि उनको चाहिए पैसा तो वो इन सब को refuge देती हैं और ये चीज इंग्लेंड में और लंडन में और ये सारे countries में change होनी चाहिए ये Canada भी कोई कम नहीं है यह यहां पर आके भागते है इन लोगों को भेजना चाहिए पकड़ पकड़ कर and I think मुझे तो जहां तक याद है I don't know but these countries do have some kind of treaty some kind of commitment with each other जहां से लेकर आते हैं लोगों को क्योंके Canada का एक बंदा था who was wanted and he went to Europe Canada यूरोप के अंदर बीच में वो है treaty and then महां पर यूरोप में जाकर उसको arrest किया और उसको यहां पर भेजा था तो I am kind of curious कि यह चीज़ I guess नहीं है वरना तो अलताफ हुसैन को और यह सारो लोगों को भागे में उनको criminals को उठा कर लाया जाता right so I think this is very necessary यह करना चाहिए क्योंकि मैं कितुने पाकिसानी यहां पर जो है mortgage का fraud, lawyers fraud करके पूरे loans लेकर, bankruptcy करके भाग गये पाकिसान में बैठे में अरे हुआ एक Mrs. Pakistan की उसने पतनी कितुने million dollars का fraud किया था यहां US में अब वो पाकिसान में बैठी और पता भी यहां बैठी है तो उसको पकड़के लेकर आना चाहिए नहीं कि नहीं I think there should be some kind of treaty some kind of you know thing between the countries ता के वो जो है इसे criminals को पकड़के ना जेल में डाला चाहिए especially this guy committed murder how is he openly running in England this is just again you know और Altaaf Hussein की तरह Altaaf Hussein को यह नहीं उसकी आवास सुनने के लिए हज़ारों लोग बैठे होते थे एक तो लोग इतने पागल कहां से आ जाते मुझगो तो नहीं सुनते तो सारे लोग यार मैंने भी अपनी कल्ट बना आनी है मिनको भी सुना दरो हो तुम लोग इतने सारे लोग वो वहां से बैठ के चूतिया बना रहे एक तो होता है ना आप घर में बैठ के चूतिया बनातों ना भाया ना बहार ओवर सीजा सार समंदर पार बैठ के चूतिया बनातों और दूसरी पर्टी को बंगला देश में लोगों को इस चैंस लेना चाहिए इसमें कि अगर आप यहां बैठे ही नहीं हो तो ह्कम इस पर्टी इस चील रणिंग कुछ करना तो पड़ेगा यार मुझे बना तो मैं मैं ठीक करती हूं लिटल लगा लगागा करे पाकिसाँ में या बंगलादेश में पाकिसान में इस ट्रॉंग फीमेल घख दरूरत है इनको चितल लगा-लगा लगा करना ठीक करें Anyways guys, मुझको बताएगा कि आपको क्या पता था कि यह क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा lui क्यों कि मेरे को तो पता ही नहीं था एक Light Bulb ज़रा है Comment section में उत्पान है कि आपको कैसा लगा आज का वीडियो और मुझको यह बता है इस वीडियो को लाइक, शेयर और इस चैनल को सब्सक्राइब पर ना मद भूलना और यू किन अवस्पोर्ट नाओ बाइस शुपर्चाइट दूरिं इस वीडियो आप थैंक्स का बटन है उसको तब आगे सपोर्ट कर सकते हैं यूट्यूब की या पेट्रियोन, ओनली फैंस या पेपल के थूरू आप सिंप्ली मुझको पैसे भेज सकते हैं हमारे पास पेटीयम का भी बंदुबस्त आओ या साहा ने बंदुबस्त किये मैंने इतने लिंक्स बनाएं, इतने अपाउंट्स बनाएं, मुझे किसी का पासवर्ट भी नियाद रहता है ठीक है ना? तो एनियाओ, I hope कि आपको यूडियो पसंद आया होगा, पसंद आया है तो लाइक और शेयर मार के ना, आगे निकल जाने का है बेडू, मिलते हैं आप से, नेक्स वीडियो में, हब तक की, पाई पहल के धूर सपोर्ट कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आपकी सपोर्ट मेरे लिए बहुत माइने रखती है